भारत के दबाव में बद्दार रुक, मुंबई अटाक को बताया सबसे कोख्यात आतंकी हमला पगवम टेरर अटाक के मास्टर माइंड और भारत में मुस्ट अवांटेड पाकिस्तानी मसूद अजहर को ग्लोबल आतंकी करार दिया जाने के प्रस्ताव पर वीटो लगाने के बाद भारत के साथ अमेरिका, बिटेन और फ्रांस का दबाव जहिल रहे चीन ने अपने रु पाकिस्तान ऐसे वक्त में आया है, जब पाकिस्तान के वदेश मंत्री शाह महमूद कुरहशी चीन की यात्रा पर हैं। आपको बता दे कि हाल ही में चीन ने सयोक्तराष्ट सुरक्षा परिशद में जैशे मुहमद के स्वरगना मसूद अजहर को वैश्विक आतंकी घोशि भी तलाश रहे हैं। ऐसे में चीन का मुंबई हमले के बारे में ऐसा बयान देना चीन के रुख में हैरान करने वाला बदलाव है। मालूम हो कि 2008 के मुंबई टैरर अटैक को पाकिस्तान से आए 10 आतंके उन्हें अन्जाम दिया था। भारत पर अब तक के सबसे बड़े हम हमले में 150 से ज्यादा लोगों की जान गई थी। अपने अशांत शिंजी आंग प्रांत में आतंकवादियों के खिलाफ व्यापक अभियान पर जारी श्वेत पत्र में चीन ने कहा है कि पिछले कुछ वर्षों में आतंकवाद और उगरवाद के बैश्विक प्रसार में मा आतंकवादी हमले को सबसे कोख्यात आतंकवादी हमलों में से एक करार दिया गया है। धिचलस्प है कि शिंजी आंग में आतंकवाद एवा मुगरवाद के खिलाफ लड़ाई और मानवादिकारों की सुरक्षा शीर्शक्त वाले इस श्वेत पत्र को ऐसे समय में जारी कि गया है कि दुनिया भर में आतंकवाद और उग्रवाद ने शांती और विकास के लिए गंभीर खत्रा बना गया है। इस से लोगों की जिंदगी और संपत्ती को भी खत्रे में डाल दिया है। हाला कि यह श्वेत पत्र चीन के दोहरे रवे एको ही प्रदर्शित कर रहा है अभी पिछले हफते ही चीन ने पाकिस्तान अधारित आतंकी संगठन जैशे मुहमद सुरगना मसूद अजहर को वैश्विक आतंकवादी घोशित करने के सयोक्तराष्ट सुरक्षा परिशद के प्रस्ताव को वीटो कर रोग दिया था। जैशन पुलवामा समेत भारत में कई आतंकी हमले कराए हैं। जैशन पुलवामा हमले की जिम्मेदारी भीली थी जिसमें सियार प्येप के 40 जवान शहीद हो गए थे बतादें कि चीन शिंजी आंग प्रांत में आतंकवादियों के खिलाफ बड़े पैमाने पर कारिवाई कर रहा है। अब तक 10,000 से लोगों को गिरफतार किया है।